नमस्ते, welcome to my channel livelifehealthyandbeautifully. आज की रेसिपी है हेल्दी काले चने की सब्जी। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। सब्जी बनाने के लिए हमें चाहिए प्याज, लहसुन, हरी मिर्च, अदरक का पेस्ट, टमाटर, आलू, ये ऑप्शनल है। मसाले में हींग, हल्दी, धनिया पाउडर, कसूरी मेथी और नमक, गरम मसाला भी ऑप्शनल है, और उबाले हुए काले चने। तेल गरम होने पर हम डालेंगे उसमें जीरा। जीरा तड़कने पर प्याज डाल दें। प्याज को अच्छे से चलाते हुए कुछ देर के लिए भून लेंगे। अब हम इसमें आलू डालकर भी भून लेंगे। अब डालें इसमें लहसुन, हरी मिर्च और अदरक का पेस्ट और इसे लगातार चलाते हुए भून लीजिए। पेस्ट को भूनते हुए गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है, नहीं तो पेस्ट नीचे चिपक जाता है। अगर फिर भी पेस्ट ऐसे चिपक रहा है तो उसमें थोड़ा सा पानी डालकर उसे लगातार चलाते हुए भून लीजिए। पेस्ट को हमें लहसुन की कच्ची स्मेल हटने तक भूनना है। पेस्ट अब भून चुका है। अब हम इसमें टमाटर डाल देंगे। टमाटर को भी अच्छी तरह पका लेंगे। लगातार इसे इस तरह चलाते हुए धीमी आंच पर पका लीजिए। टमाटर भुन चुका है। अब हम इसमें सभी मसाले डाल देंगे और मसालों को भी अच्छी तरह मिलाकर भून लेंगे। मसाले भी अच्छी तरह से भुन चुके हैं। अब हम इसमें चने मिला देंगे। आप चाहे तो इस तरह सूखी सब्जी भी बना सकते हैं और इसे पूरी के साथ खाते हैं, जो अष्टमी नवमी पर प्रसाद बनता है। लेकिन मैं यहाँ पर इसे चावल के साथ सर्व करूँगी, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी मिलाऊँगी। अब चनों को भी मसाले में कुछ देर के लिए भून लेंगे। इस तरह सूखे चने जो पूरी के साथ खाए जाते हैं वो तैयार हो गए हैं। मैं इन्हें चावल के साथ खाने के लिए बना रही हूँ, तो मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दूँगी। पानी डालने के बाद हम इस ग्रेवी को 10 से 15 मिनट के लिए धीमी आंच पर पका लेंगे।
ये देखिए, पंद्रह मिनट पकाने के बाद इस तरह ग्रेवी गाढ़ी हो गई है और सब्ज़ी हमारी तैयार है। इसे हम हरे धनिए के साथ गार्निश करेंगे। इसे आप चावल, रोटी, पूरी के साथ खा सकते हैं। मैं यहाँ चावल के साथ इसे सर्व कर रही हूँ। इसके ऊपर डालें थोड़ा बारीक कटा हुआ प्याज। रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करें, कमेंट करें, channel ko subscribe करें। Thank you.